हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज दुर्गा अष्टमी है। आप दुर्गा कहें, शताक्षी कहें, भ्रामरी कहें, शाकंभरी कहें, आप इंद्राक्षी कहें, नाम भगवती के अनेकों हैं, लेकिन भगवती एक ही रूप में रहती हैं। समय समय पर जब साधक या यूँ कहें हम भगवती के बालक जब उन्हें नाना रूपों में पुकारते हैं, वो हर रूप में आ जाती हैं। तो आज अष्टमी है। अष्टमी का एक विशेष महात्म्य होता है। अष्टमी में भगवती को जो हम नैवेद्य अर्पण करते हैं, भगवती का व्रत रखते हैं, विशेष उपासना करते हैं, विशेष लाभ मिलता है। इस अंक को आप जितने भी भगवती के उपासक हैं ध्यान से ज़रूर सुनिएगा। आइए आज का पंचांग देखते हैं। 11 दिसंबर सन 2021 दिन शनिवार, मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष संवत 2078, तिथि अष्टमी, नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद, राहु काल 9 से 10:30, दिशा शूल पूर्वा दिशा। अब देखिएगा, हर महीने दो अष्टमी आती हैं, एक कृष्ण पक्ष की और एक शुक्ल पक्ष की। ये शुक्ल पक्ष की अष्टमी है। भगवती ने स्वयं कहा है कि जो साधक, जो बालक अष्टमी के दिन निराहार रह कर के मेरा व्रत रखता है, दुर्गा सप्तशती का पाठ करता है या मेरे निमित्त कोई भी यज्ञ आदि करता है, तो मैं उस घर में अपना वास बनाती हूँ और मैं उस साधक से अति प्रसन्न रहती हूँ। तो जितने भी Shri Indrakshi Dhaam से जुड़े साधक हैं या आप अपने अपने हिसाब से, बहुत लोग भगवती को मानते हैं, कोई नैना देवी को, कोई कांगड़ा जी को, कोई ज्वाला जी को, आ, कोई चिंतपूर्णी को, तो कोई कामाख्या भगवती को, कोई तारा देवी को, कोई भुवनेश्वरी को, है ना। दसम महाविद्याओं में कोई कमला को, कोई मातंगी को, तो कोई षोडशी को। नाना भांति से हम भगवती का पूजन करते आए हैं। देवी भक्त हैं, मोटी भाषा में ये कह सकते हैं। तो जितने भी देवी भक्त हों उन्हें हर अष्टमी, शुक्ल पक्ष की भी और कृष्ण पक्ष की भी, उन्हें भगवती को नैवेद्य लगाना चाहिए। अष्टमी के दिन भगवती को आप खीर का भोग लगाएं।
वैसे हमने नवरात्रों में भी आपको चार्ट दिया था, लेकिन आप सिंपल तरीके से साधारण तौर पर आप अपने घर में, सबके घर में दूध भी होता है, चावल भी होता है, तो भगवती को खीर का भोग लगाएं, फल का भोग लगाएं, फूल भगवती को अर्पण करें, तिलक करें भगवती को। और आज के दिन आपसे ज़्यादा न मन पड़े, आप सिद्ध कुंजी का स्तोत्र के कम से कम पांच पाठ कर सकते हैं। या जिन्होंने देवी मंत्र लिया हुआ है, भगवती का कोई मंत्र आपने गुरुजी से लिया हुआ है, या हमारे जितने भी साधक गण हैं इंद्राक्षी धाम से जुड़े हैं, जैसे हमने देवी मंत्र आपको दिया है, महानिवारण मंत्र आपको दिया है, निवारण मंत्र, तो आप क्या करें, आज के दिन विशेष रूप से अपनी दीक्षा के मंत्रों को ज़्यादा से ज़्यादा करने का प्रयास किया करें। सुबह ना हो सके संध्या के समय करें। और आज के दिन जो भी साधक देवी अथर्वशीर्षम का पाठ करता है, आप ये मान के चलिएगा अनेकों प्रकार की मनोकामनाएं भगवती उनकी पूर्ण करती हैं और चिरकाल तक भगवती का सानिध्य सायुज्य उस साधक को प्राप्त होता रहता है। तो आज अष्टमी है और जिनके घर में ख़ास तौर से नॉनवेज बनता हो तो ध्यान रखें इस प्रकार की, जैसे अष्टमी हो गई, एकादशी हो गई, वैसे तो देखो भाई हमारे हिसाब से तो कभी भी इस प्रकार की चीज़ों का भक्षण नहीं करना चाहिए, लेकिन अब क्या कहें, कम से कम ऐसे जो पुनीत पवित्र दिन होते हैं उनमें तो हमें ध्यान रखना ही चाहिए। भगवती को जितना आप प्रसन्न करेंगे, शक्ति है ये, महाशक्ति है ये, है ना, शक्ति स्वरूपा है ये, तो आप जितना भगवती को अच्छे से उनका पूजन करेंगे, और अष्टमी के दिन बहुत लोग अष्टमी का व्रत भी रहते हैं। अगर आप भगवती के लिए व्रत रखना चाहते हैं तो हर अष्टमी का, महीने की दोनों अष्टमी का भी आप भगवती के निमित्त व्रत रख सकते हैं, आपको बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। अब लाभ लाभ की बात इसलिए की जाती है कि बिना लाभ के आजकल कोई आगे बढ़ता नहीं है, सब अपने फ़ायदे की बात देखते हैं। और वही बात भगवती ने भी कह दी कि बेटा जिस घर में मेरा चिंतन होगा, जिस मठ मंदिर में मेरे पाठों का गुंजन होगा, जहाँ मेरी आरती होगी और जहाँ पवित्रता वास करेगी और जहाँ अच्छे से मेरे जितने भी विधि विधान के कार्यक्रम होते हैं, क्रियाकलाप किए जाएंगे, वहाँ मेरा हमेशा मेरी स्थिति उत्पन्न रहेगी। आप देखते नहीं किसी किसी मंदिर में जाके जो भगवती के मंदिर होते हैं, कैसी वास आती है, कैसा मन लगता है, कैसी सुगंधी वहाँ पर होती है, और ऐसा लगता है कि यहाँ बैठे रहें और हम लोग तप करते रहें। किसी किसी व्यक्ति के चेहरे पे ऐसा तेज होता है, ऐसा होता है कि साहब बस हम आपको बैठे रहें आपके चरणों में, है ना। तो ये भगवती की कृपा है साहब। और कहा गया है ज्ञानी नाम अपनी चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादकृष्य मोहाय महामाया पृच्छति। ये भगवती आप ही मन में प्रेम उत्पन्न करती हैं, बलादा फोर्सफुली, आप कट्टर से कट्टर हृदय में भी प्रेम उत्पन्न कर देती हैं। प्रेम प्रदायिनी है भगवती की साधना। एक तरफ प्रेम उत्पन्न करती हैं और एक तरफ कमला के रूप में हमें लक्ष्मी का वरदान मिलता है, सुख की प्राप्ति होती है, हमें लक्ष्मी की प्राप्ति होती है, अर्थात हमें धन वैभव की प्राप्ति होती है। और एक तरफ जब ये बगला के रूप में निवास करती हैं तो हमारे शत्रुओं का दमन करती हैं, है ना। और एक तरफ जब ये शारदा के रूप में वीणा बजाती हैं तो हमारे ज्ञान को आलोकित करती हैं, बुझे ज्ञान के दीप को भी पुलकित बना देती हैं। इसलिए मामूली ना समझें, ये महाशक्ति हैं। छत्रपति शिवाजी ने इनकी पूजा की है, है ना। रामकृष्ण परमहंस जी ने इनकी पूजा की है, बड़े बड़े तपस्वियों ने भगवती को माना है। इसलिए देखो, बस आप समझ रहे हैं ना हमारे हृदय की भावना को आप लोग, तो बहुत अच्छे से ऐसे ऐसे आप रोज नहीं कर पाते हैं, आपके पास समय नहीं है, क्योंकि आज का हमारा समय ऐसा हो गया, भागदौड़ की लाइफ हो गई है, तो कम से कम अष्टमी के दिन हम व्रत रख सकते हैं। अगर व्रत नहीं रख सकते तो अष्टमी के दिन हम भगवती को धूप दीप फल फूल आदि अर्पण करें। नारियल भगवती को आज के दिन चढ़ाना भी बहुत अच्छा होता है। और देखो आगे भगवती की क्या इच्छा है, देवी माता की क्या इच्छा है। जैसे ही इंद्राक्षी धाम अच्छे से बन करके सब कुछ होगा तो बहुत सारी चीज़ें हैं, हम आपको बिठा करके अपने साथ अपने हाथ से आपसे बहुत सारी चीज़ें करवाएंगे। बस आशीर्वाद माता रानी का रहे और आप सबका यूं ही प्रेम और विश्वास समय मिलता रहे। आइए साधकों, समय हो चला है आज की ध्यान साधना का, जुड़ते हैं माँ जगदम्बा से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुसोण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां।
यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्या विःकरवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, ये जीवन बहुत मुश्किल से मिलता है और इस जीवन में जिसने आध्यात्मिक विद्या को प्राप्त किया है, जिस साधक के पास आध्यात्मिक तप और तेज होगा, भौतिक संपदाएं उसके पास स्वतः दौड़ी चली आती हैं। ये ध्यान रखना, भौतिक संपदाओं से आध्यात्मिक प्रगति नहीं हो सकती, लेकिन आध्यात्मिक प्रगति जिसके पास होती है वहाँ भौतिक संपत्ति, भौतिक संपदाएं, भौतिक सुख, भौतिक ऐश्वर्य उस व्यक्ति को फ्री में मिल जाता है, फोकट में मिल जाता है। आपने देखा नहीं है कि बड़े-बड़े साधक, बड़े-बड़े तपस्वी, है ना, उनके चरणों में व्यक्ति अपने शीश को झुका देते हैं। क्या मिनिस्टर हों, क्या बड़े-बड़े राजनेता हों, बड़े-बड़े धनाड़ी राजघराने हों, है ना, उनके मस्तक में अपने, जिसने अपना मस्तक चरणों में निभा दिया, क्या है। तो इसलिए आप बहुत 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 बड़ी देवी के भक्त हैं, बहुत बड़ी आप साधना कर रहे हैं। अपनी इस साधना की, जो आपकी रोज की साधना है, इस पथ को छोड़ना मत, साधना पथ को पकड़ के रहना और अपने विश्वास को कभी अविश्वास में मत लाना। मन में आता है इतना लंबा समय हो गया पूजा करते हुए, कुछ नहीं मिल रहा, आप बहुत सारी पूजाएं ना करें, थोड़ी करें, लेकिन बहुत अच्छे मन से करें। ऐसा हो ही नहीं सकता कि माँ अपने बच्चों को खाली हाथ रहने दे, माँ अपने बच्चों को भूखा पेट सोने दे, ऐसा हो ही नहीं सकता, है ना। तो आप भी किसी की माँ हैं, आप भी किसी के पिता हैं, किसी की बहन हैं, किसी के भाई हैं। कितना चिंतन करते हैं आप एक दूसरे के लिए, तो वो हमारे लिए कितना चिंतन करती होगी।
तो आप अपने विश्वास को मजबूत बनाए रखना, ज़िंदगी आपको कमाल की लगने लगेगी। ज़िंदगी में आपको बहुत कुछ प्राप्ति होगी। और जब प्राण निकलते हैं ना, हम पंच तत्वों में विलीन होते हैं, तो भगवती का सायुज्य हमें प्राप्त होगा। बस इसलिए अच्छे से अपनी साधना को रखना, अष्टमी जैसे दिन की गरिमा को समझना और अपने जीवन में चार चांद लगाना। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।